टिम इंडिया ने टीट्वेंटी सीरीज के पांचवे और निरिनायक मुकाबले में अंग्रेजों को 36 रनों से रौन दिया कप्तान विराट कोली और रोईट शर्मा के ताबर तोर अर्चे तक की बदौलत भारत में 20 ओवरों में दो विकेट के नुकसान पर 224 रन जवाब में अंग्रेजों की टीम आर्ट विकेट के नुकसान पर 188 रनी बना सकी अलागि जॉस बटलर और डेविड मलान जिस अंदास में बैटिंग कर रहे थे उससे इंग्लिश टीम लक्ष की और बढ़ती दिख रही थी बटलर और मलान ने दूसरे विकेट के लिए 130 रनों की साज़ेदारी की इस जोड़ी ने भारती टीम की टेंशन बढ़ा दी थी कप्तान कोली ने तेरवे ओवर में अपने स्ट्राइक गेंदबाज बुबनेशर कुमार को गेंदबाजी के लिए वापस बुलाया बुवी ने इससे पहले दो वरो में सिर्फ छे रन दिये थे बुवी ने अपनी किफायती गेंद बाजी जारी रखी साथ ही उन्होंने विकेट भी निकाल कर दिया उन्होंने तेरवे ओर की पांचवी गेंद पर जॉस बटलर को हार्दिक पांडिया के हाथों कैच आउट करवा दिया विकेट गवाने के बाद बटलर निराज थे जब वो पवेलिन के ओर जा रहे थे तो कप्तान कोली से उनकी बहस हो गई उन्होंने कुछ कहा जिस पर कोली भड़क गए और उन्होंने अपनी नाराज गीश जाहिर कर दी इसके बाद बटलर भी रुग गए और कोली से उलजने के लिए वापस पिच की ओर आने लिगे हलाकि दोनों के बीच हुई इस काहसनी का कारण मालूम नहीं चल पाया नुकसान पर 224 रन बना जवाब में इंगलिंड की टीम आर्ट विकेट के नुकसान पर 188 रन ही बना सकी इसी के साथ भारत ने तीन-दो से सीरीज भी अपने नाम कर ली लेकिन लाइब माच में विराट और बटलर की बहस देखकर हर कोई हैरान रह गया A&P Newsroom के रिपो